नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel engineer Gopal Patel पर। सो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए NPCIL stipendiary trainee operator, maintainer एवं प्लांट ऑपरेटर के लिए मैथमेटिक्स का मॉडल पेपर थ्री लेके आ गया हूं। आइए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है 374 गुना 374 माइनस 374 गुना 174। तो इसका हम लोग को सोल्यूशन बताना है। तो आइए फ्रेंड्स, इसका हम लोग सॉल्यूशन करते हैं। यहाँ पर देखिए 374 और 374 यहाँ पर कॉमन हो जा रहा है, इसलिए हम लोग यहाँ पर 374 कॉमन ले लेंगे और फिर 374 यहाँ से माइनस का चिन्ह है तो यहाँ से हम लोग माइनस करेंगे, माइनस 174, ठीक है। तो यहाँ से इसको हम लोग माइनस करेंगे तो हमारा आ जाएगा जीरो, सेवन माइनस सेवन गया जीरो और थ्री में से वन गया टू, तो हमारा आ जा रहा है थ्री सेवन फोर गुना में टू हंड्रेड, ठीक है। तो इसको हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, क्या आ रहा था हमारा थ्री सेवेंटी फोर गुना टू हंड्रेड। अब हम लोग इसको गुना करते हैं, यहाँ से दो से सिर्फ करते हैं, दो चौके आठ, दो सते चौदह, हाथ में रहा एक और द्वितीय छः एक सात, हमारा दो जीरो बच रहा था, हम लोग दो जीरो रख देंगे तो हमारा कितना आ रहा है मान seventy four thousand eight hundred. तो आइए फ्रेंड्स इसका देखते हैं सही आंसर कौन सा है। तो इसका सही आंसर आ रहा है option A seventy four thousand eight hundred, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। Question number second one thirty three degree और पच्चीस मिनट है, ठीक है। एक सौ तेरह डिग्री पच्चीस मिनट का पूरक कोण पूछ रहा है, तो पूरक कोण का मान होता है फ्रेंड्स वन एटी डिग्री, ठीक है। पूरक कोण या अनुपूरक बोले तो उसका मान होता है एट वन एटी डिग्री, ठीक है। तो हम लोग वन एटी में से वन एटी डिग्री में से वन थर्टी थ्री डिग्री घटाते हैं, ठीक है। तो हमारा कितना मान आएगा, दस में से तीन गया सात, ठीक है। देखिए पहले इसको हम लोग ऐसा करते हैं, वन थर्टी थ्री यहाँ से पच्चीस मिनट, ठीक है। और ध्यान रखिएगा साठ मिनट बराबर होता है वन डिग्री, ठीक है। साठ मिनट बराबर होता है वन डिग्री। अब इसको हम लोग करते हैं, यहाँ से प्लस में एक्स बराबर हमारा वन एट्टी डिग्री, ठीक है। अब इसको हम लोग एक्स बराबर निकालते हैं, एक सौ अस्सी डिग्री minus one thirty three degree एवं पच्चीस मिनट। तो यहाँ से हम लोग एक डिग्री कॉमन ले लेंगे और हमारा आ जाएगा वो सिक्सटी मिनट, ठीक है। एक्स बराबर वन एट्टी Minus one thirty three into पच्चीस मिनट, ठीक है। तो एक डिग्री हम जब कॉमन ले लेंगे तो हमारा साठ से घटेगा, तो साठ से हमारा घटेगा पच्चीस, साठ से पच्चीस घटेगा तो आ जाएगा हमारा पैंतीस मिनट, ठीक है। और ये तो हो गया वन सेवेंटी नाइन, और वन सेवेंटी नाइन में से हम लोग वन, वन हंड्रेड थर्टीन घटाएंगे तो हमारा आ जाएगा नाइन में से थ्री गया सिक्स, सेवन में से वन गया सिक्स, तो हमारा आ जा रहा है सिक्सटी सिक्स डिग्री और थर्टी फाइव मिनट, ठीक है। आप लोग समझ गए होंगे। तो इसका सही answer friend question number second का option B. Question number third देखते हैं हम लोग। सात प्रेक्षणों का माध्य अठारह है, यदि एक और प्रेक्षण को जोड़ा जाए तो नया माध्य अठारह दशमलव पाँच होता है, तो आठवां प्रेक्षण क्या होगा? तो फ्रेंड्स इसका आप लोग जानते होंगे प्रेक्षण बराबर माध्य बराबर फॉर्मूला होता है क्या? माध्य बराबर होता है प्रेक्षणों का योग, प्रेक्षणों का योग बटा में प्रेक्षण की संख्या, ठीक है। तो हमारा परीक्षण कितना है, माध्य कितना दिया हुआ है अठारह, माध्य हमारा दिया हुआ है अठारह और प्रेक्षणों का योग है, प्रेक्षणों का योग नहीं दिया हुआ है, यहाँ पर एक्स ले लेते हैं हम लोग। और कितना प्रेक्षण है, सात प्रेक्षण है, तो यहाँ से हम लोग निकालेंगे एक्स बराबर, एक्स बराबर यहाँ से अठारह गुना सात, अठारह सते छब्बीस से एक सौ छब्बीस, ठीक है। एक्स बराबर हमारा आ जा रहा है एक सौ छब्बीस। वहीं देखिए आगे फिर क्या बोल रहा है क्वेश्चन, एक प्रेक्षण को और जोड़ा जाए तो नया माध्य अठारह दशमलव पाँच हो जाता है, ठीक है। तो हम लोग और गुना करते हैं, प्रेक्षण को और जोड़ दिया जाए तो हमारा प्रेक्षण हो गया सात है तो एक आठ हो गया, और हमारा माध्य कितना है अठारह दशमलव पाँच, तो हम लोग अठारह दशमलव पाँच से गुना कर देंगे तो हमारा नया, नया माध्य निकल जाएगा प्रेक्षणों का योग, ठीक है। आठ पचे चालीस, हाथ में चार, अठ अठी चौंसठ, चार अड़सठ की आठ, हाथ में छः, आठ और एक आठ हो गया, आठ छः चौदह, यहाँ से दशमलव हट गया। हमारा नया प्रेक्षण का योग है वन फोर्टी एट, ठीक है। और हमारा पुराना था वन ट्वेंटी सिक्स। अब इसको हम लोग डिफरेंस कर देंगे तो हमारा आ जाएगा टू टू, ट्वेंटी टू हमारा आ गया। जो हमारा आठवां संख्या जुड़ा है वो हो गया टू ट्वेंटी टू। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है option B. Question number four देखते हैं। टेन ए बराबर वन एवं कॉट बी बराबर वन, तो tan square B plus cot square B का मान पूछ रहा है। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, टेन ए बराबर हमारा दिया हुआ है वन, तो टेन फोर्टी फाइव का हमारा मान होता है एक, ठीक है। टेन फोर्टी फाइव डिग्री का मान होता है एक, और कॉट फोर्टी फाइव डिग्री का मान भी एक ही होता है, ठीक है।
तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया है, टेन स्क्वायर बी एवं कॉट स्क्वायर बी। तो टेन स्क्वायर बी का मान हमारा फोर्टी फाइव डिग्री आ जा रहा है प्लस कॉट स्क्वायर फोर्टी फाइव, ठीक है। तो टेन टेन पैंतालीस का मान हमारा है one plus cot square cot पैंतालीस का मान हमारा है वन, तो वन प्लस वन यानी टू हो गया। तो इसका सही आंसर है friends option B. Question number five देखते हैं हम लोग। फ्रेंड्स अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को पूरा देखेगा, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों यारों में शेयर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, एक धनराशि साधारण ब्याज की दर पर दस वर्ष में स्वयं का तीन गुना हो जाती है तो ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम लोग धनराशि यानी पी यानी मूलधन मान लेते हैं, प्रिंसिपल हमारा पी है और साधारण ब्याज क्या दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ हमारा दस वर्ष, ठीक है, दस वर्ष। और क्या बोल रहा है कि दस वर्ष में स्वयं का तीन गुना, तो हमारा ब्याज कितना आ जा रहा है थ्री पी, ठीक है, स्वयं का तीन गुना यानी थ्री पी। तो हमसे दर पूछ रहा है, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या होता है फ्रेंड्स, ब्याज बराबर, ब्याज बराबर फॉर्मूला होता है सिंपल इंटरेस्ट बराबर मूलधन यानी पी प्रिंसिपल गुना समय टाइम और बट मूलधन गुने समय गुने दर यानी रेट और बटा में सौ, ठीक है। तो हमारा ब्याज कितना आ जा रहा है थ्री पी और पी हमारा दिया हुआ है गुना में टाइम कितना है दस वर्ष, हमको निकालना है आर, ठीक है, और बटा में सौ, पी से पी कट गया और एक, एक जीरो से एक जीरो कट गया, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा तो आर का मान हमारा आ जा रहा है कितना, आर का मान हमारा आ जा रहा है थर्टी। फ्रेंड्स देखिए ब्याज हमारा आ जा रहा था थ्री पी, थ्री पी हमारा तीन गुना हो जा रहा था, एक माइनस कर देंगे, ठीक है, तो हमारा टू पी हो जाएगा ब्याज, ठीक है, हमारा टू पी हो जाएगा, इसलिए मिस्टेक हो जा रहा था। यहाँ से टू पी बराबर पी गुना आर और टी हमारा दस है बटा में सौ, एक जीरो से एक जीरो, पी से पी कट गया, तो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जा रहा है तो हमारा आर वाला हो जा रहा है ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर हो गया option A. Question number six देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है the range of sine inverse x, sine inverse x का रेंज पूछ रहा है फ्रेंड्स। तो साइन इनवर्स एक्स का रेंज होता है माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू, इसलिए इसका सही आंसर हो गया option C. Question number seven देखते हैं।
बीस सेंटीमीटर भुजा वाले समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है फ्रेंड्स, नोट कर लीजिएगा आप लोग। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल रूट थ्री बटा फोर गुना भुजा स्क्वायर, ठीक है, भुजा स्क्वायर। तो आइए इसको हम लोग मान रख के बनाते हैं। हमारा त्रिभुज का क्षेत्रफल हो गया रूट थ्री बटा में फोर, भुजा कितना है हमारा बीस सेंटीमीटर, तो यहाँ से बीस भुजा स्क्वायर बीस गुना बीस, चार से पाँच गुना कर गया चार पच्चीस बीस, तो हमारा आ जा रहा है बीस पच्चीस सौ, सौ रूट थ्री, ठीक है। तो इसका सही आंसर आ रहा है फ्रेंड्स ऑप्शन ए, सौ root three centimetre square. Question number eight देखते हैं। किसी शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल तेईस सौ दस मीटर स्क्वायर है तो इसकी त्रिज्या का मान क्या होगा यदि इसकी तिरछी ऊंचाई एल, तिरछी ऊंचाई को एल से डिनोट करते हैं, का मान पैंतीस मीटर है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर नाइन है डी बट्टा डी एक्स, यानी डिफरेंशियल दिया हुआ है, हमारा डिफरेंशियल का क्वेश्चन है। डी बटा D x into five x का मान पूछ रहा है, तो हमारा डी बटा डी एक्स इंटू एक्स बराबर होता है फ्रेंड्स, फॉर्मूला है डी बटा डी एक्स बराबर ए इंटू एक्स बराबर हमारा होता है ए, ठीक है। तो एक्स के पहले हमारा कितना है पाँच, तो हमारा आ जाएगा डायरेक्ट पाँच आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर आ गया बी। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। यदि ए माइनस बी बराबर सिक्स एवं ए बरा ए बी बराबर सिक्सटीन, तो A square plus B square का मान बताएं। तो आइए फ्रेंड्स इसका हम लोग सॉल्यूशन करते हैं। यहाँ से हम लोग बनाते हैं इसको, ए माइनस बी स्क्वायर बराबर होता है हमारा formula A square plus B square minus two A B, ठीक है। तो ए माइनस बी हमारा कितना दिया हुआ है सिक्स, यहाँ से सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा, बराबर में हमको निकालना है A square plus B square हमको निकालना है, ठीक है, और माइनस टू ए बी का मान कितना है सिक्सटीन, ठीक है। तो यहाँ से सिक्स स्क्वायर बराबर हो गया छत्तीस बराबर A square plus B square minus सोलह दूनी बत्तीस, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हमारा बत्तीस इधर जाएगा तो हमारा आ जाएगा A square minus B square, A plus B square, A square plus B square का मान आ जा रहा है छत्तीस प्लस बत्तीस, इसको हम जोड़ेंगे तो हमारा आ जा रहा है सिक्सटी एट, अड़सठ। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही answer friends option B. Question number eleven देखते हैं हम लोग।
Two one two three three six four eight nine fourteen three one एवं फाइव। जो उपयुक्त आंकड़ा दिया हुआ है उसका बहुलक पूछ रहा है फ्रेंड्स। तो बहुलक अगर आप लोग पढ़े होंगे तो आप लोग जानते होंगे जो भी संख्या ज़्यादा बार दिया हुआ है वही हमारा बहुलक हो जाएगा। तो देखते हैं हम लोग कौन सा संख्या हमारा ज़्यादा बार दिया हुआ है। दो देखते हैं, दो वन बार एक टू बार, दो आया दो बार, तो ये तो फिर थ्री देखते हैं, थ्री एक बार आया, दो बार आया एवं तीन बार आ रहा है, ठीक है। और कोई तो संख्या हमारा इससे ज़्यादा बार नहीं है, तो इसलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही answer friends option B. Question number twelve देखते हैं हम लोग। यदि साइन ए बटा root under one minus sine square A बराबर एक्स है तो एक्स का मान क्या होगा? तो फ्रेंड्स आप लोग जानते होंगे one minus sine square A बराबर फार्मूला होता है हमारा कॉस स्क्वायर ए होता है, ठीक है। तो हमारा ये क्या आ रहा है root under cos square A, तो रूट अंडर हटेगा तो हमारा सिर्फ आ जाएगा कॉस ए, ठीक है। तो हमारा क्या आ गया साइन ए ऊपर है और नीचे में आ गया हमारा कॉस ए, तो साइन ए बटा कॉस ए बराबर होता है हमारा टेन ए, ठीक है। ये फार्मूला है साइन ए बटा कॉस ए बराबर टेन ए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही आंसर है friends option A. Question number thirteen देखते हैं हम लोग। एक घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः बारह सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर एवं छः सेंटीमीटर है, तो घनाभ का आयतन क्या होगा? तो घनाभ का आयतन होता है फ्रेंड्स, वॉल्यूम होता है घनाभ का, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई होता है, ठीक है। इसको आप लोग मान रख के सॉल्यूशन करेंगे तो इसका सही आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन सी पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन गुणनफल की है, गुणनफल करना है। Eighty one, eighty two, eighty three, eighty four, ऐसे ही हमको नाइन्टी नाइन तक दिया हुआ है। तो इसका हम लोग पूछ रहा है इकाई अंक क्या आएगा, तो फ्रेंड्स हम लोग निकालते हैं इसको। एटी वन गुना एटी टू गुना एटी थ्री गुना एटी फोर गुना एटी फाइव, ऐसे ही हम लोग बढ़ेंगे तो हमारा आ जाएगा एक नाइन्टी, ठीक है। तो एक हमारा आ जा रहा है जीरो। अब जीरो को हम लोग किसी से भी गुना करेंगे तो हमारा जीरो आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो हमारा इकाई अंक आ जा रहा है जीरो। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर आ रहा है ऑप्शन ए।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में एक ट्रेन को 20 सेकंड लगता है, तो ट्रेन की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में बताएं यदि ट्रेन की लंबाई 100 मीटर है। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम लोग इसका निकालते हैं। तो चाल बराबर क्या होता है फॉर्मूला, चाल बराबर होता है दूरी बटा समय। ठीक है, चाल बराबर दूरी बटा समय। तो हम लोग निकालते हैं। दूरी क्या दिया हुआ है फ्रेंड्स, 200 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है और प्लस में 100 मीटर लंबी ट्रेन है। ठीक है, कुल दूरी हो गया। अब बटा में समय कितना लगा, दो बीस सेकंड लगा है प्लेटफॉर्म को पार करने में। तो कुल दूरी हो गया 300 मीटर बटा में 20 सेकेंड। यहाँ से हम लोग डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जा रहा है 15, चाल बराबर आ जा रहा है 15 मीटर प्रति सेकेंड। ठीक है, इसको हम लोग यहाँ पर निकालना है किलोमीटर प्रति घंटा में। तो मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अठारह बटे पाँच से गुना करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अठारह बटे पाँच से, तो हम लोग पाँच तिया पंद्रह कट गया और तीन गुना अठारह, अठारह तिया चौवन, तो हमारा आ जा रहा है चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें।